फ्रेंड्स इन जनरल मैं सिर्फ वीक में एक ही वीडियो बना पाता हूँ, तो उसको पूरे वीक मॉनिटर करना होता है, लेकिन मुझे काफ़ी व्हाट्सअप मैसेज आए, रिक्वेस्ट आई कि सर एक वीडियो और बना दीजिए, क्योंकि जो दो स्टॉक दिए थे दोनों आज एक्टिवेट हुए। तो ये जनरली डेली में एक्टिवेट नहीं होते, जैसा कि आप फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं कि भाई बजाज फाइनेंसर एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, अराउंड ग्यारह बारह दिन अपने एक रेंज बाउंड के अंदर। फिर स्नाइपर अटैक बता देता हूँ दोस्तों, स्नाइपर अटैक स्ट्रेटजी पे मैंने नाम दिया है। स्नाइपर अटैक क्या करते हैं, काफ़ी दिन से एक अपॉर्चुनिटी का वेट करते, जैसे अपॉर्चुनिटी मिलती है वहाँ पे सीधा अटैक करते हैं। फ्रेंड्स ये भी उसी स्ट्रेटजी बेस्ड है। फ्रेंड मैं ऐसे स्टॉक निकाल के लाता हूँ जो काफ़ी समय से एक छोटे से रेंज बाउंड, जैसा कि फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं कि भाई दो परसेंट के आसपास, दो ढाई परसेंट के रेंज बाउंड के अंदर यहाँ पे ट्रेड करो, जैसे ये इसको ब्रेकआउट, ब्रेकआउट या ब्रेक डाउन देगा वहाँ पे हमारी एंट्री बनती है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हो ये आज एक्टिवेट हो गया था और उसने एक्टिवेट होते से हमको एक परसेंट का जो टारगेट था शॉर्ट सेल साइड वो निकाल के दिया। और उसके बाद जो फ्रेंड्स शॉर्ट सेल है उसमें तो हम एक परसेंट टारगेट लेके निकल लेंगे, लेकिन जो बाई साइड एक्टिवेट होते हैं उनको हम लोग <clears throat> स्विंग मतलब शॉर्ट टर्म के लिए थोड़ा सा कैरी फॉरवर्ड एक दो दिन भी कर सकते हैं। तो मैंने दो स्टॉक दिए थे, एक शॉर्ट सेल साइड एक्टिवेट हो गया और दूसरा स्टॉक बाई साइड एक्टिवेट हो। तो इसमें भी आप देख सकते हैं कि भाई काफ़ी टाइम से एक अपने छोटे से रेंज बाउंड के अंदर यहाँ पे कंसोलिडेट हो रहा था। ये भी दो ढाई परसेंट के आसपास था और ये भी आज एक्टिवेट हुआ। जनरली मैं संडे को वीकेंड पे वीडियो बनाता हूँ तो ये स्नाइपर टेक के जो स्टॉक देता हूँ उनको सारे वीक हम मॉनिटर करते हैं जब तक एक्टिवेट ना हो। तो भाई ये एक्टिवेट हुआ और इसने भी एक्टिवेट होकर हमारा एक परसेंट के आसपास का जो टारगेट था आज ही अचीव करवा। लेकिन इनको अगर बाई साइड एक्टिवेट होता तो हम इसको कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हैं दो तीन दिन के लिए। चलिए फिर अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट कल के, यानी कि दो दिन और बचे ट्रेडिंग सेशन में, थर्सडे और फ्राइडे, तो दो दिन और हम लोग अब स्टॉक नहीं थे इसलिए फ्रेंड्स मैं लेकर भी आ गया कि भाई चलो कल और परसों दो दिन और मॉनिटर करने के लिए क्या स्टॉक से ये रहा फ्रेंड्स एक अनदर स्नाइपर टेक। नीचे भी मैंने कभी दिया होगा फ्रेंड्स, यहाँ पे डबल लाइन बना रखी है, एक बार देख लेते भाई क्या है नीचे, क्या है सीन नीचे का। ओके ओके तो ग्रेट। तो फ्रेंड्स मैंने पहले भी कभी दिया था स्टॉक अक्टूबर मंथ में कभी, तो ये मैं बताया जैसा फ्रेंड्स मैं दो तीन महीने से काम कर रहा हूँ, एक दिन दो दिन तीन दिन कंसोलिडेट पे था और ये सीधा यहाँ पे ब्रेकआउट दिया, एक्टिवेट हुआ। और आप खुद ही देख सकते हैं फ्रेंड्स पहले दिन ही एक्टिवेट होते से ही उसने अपना एक परसेंट का टारगेट यहाँ पे निकाला और उसके बाद सीधा जाते जाते उसने टेन परसेंट यहाँ पे हम लोगों को मूवमेंट दिया विद इन वन मंथ में। तो इसलिए फ्रेंड्स इसमें फिर से मैं वेट कर रहा हूँ, फिर से यहाँ पर वही पैटर्न दिखा है दोस्तों स्नाइपर टेक का, पिछले तीन दिन से अपने एक ही रेंज बाउंड के अंदर बंद है। दिखा देता हूँ आप लोगों को। <clears throat> तो ये रहा फ्रेंड्स कितना परसेंट के अंदर बंद है, ये तो और भी छोटे रेंज बाउंड के अंदर बंद फ्रेंड्स देख सकते हैं। H D F C bank Nifty का, H D F C धाकड़ स्टॉक है जो पूरे निफ्टी को कंट्रोल करने की ताकत रखता है वो खुद ही एक छोटे से एक डेढ़ परसेंट के रेंज बाउंड के अंदर एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन से बंद है। अब फ्रेंड्स अगर इसको बाई साइड कल अगर ब्रेकआउट दे देता है तो अच्छा बड़ा मूवमेंट देखने को मिलेगा, जिसको हम लोग कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं दो तीन दिन के लिए। शॉर्ट से नीचे की तरफ ब्रेकडाउन देता है तो हम इसको शॉर्ट सेल करके Intraday कर सकते हैं। Intraday क्यों बोल रहा हूँ दोस्तों कि शॉर्ट सेलिंग में हमको कैरी फॉरवर्ड करने का option in general trade terminal जो ब्रोकर्स होते हैं वो प्रोवाइड नहीं करवाते हैं, तो उसी दिन हम लोग को शॉर्ट सेल करके निकल जाना है। एक और एम डी है महिंद्रा एंड महिंद्रा, इसको देख लेते हैं फ्रेंड्स। <clears throat> इसमें है यहाँ पर भाई के, अरे क्या हो रहा है, ओके, एक दिन यहाँ से देखते तो एक दिन, दो दिन, तीन दिन, तीन दिन से ही अपने कितने परसेंट के रेंज बाउंड के अंदर बंद है, ये भी डेढ़ परसेंट के रेंज बाउंड के अंदर बंद है दोस्तों। तो यहाँ पर आ, अभी इसने यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करा है। कल अगर मार्केट खुलता है इसके अंदर फ्रेंड्स कंडीशन यही होना है कि market should be open inside the this blue lines. उसके बाद ब्रेकआउट देता है, कल देगा, परसों देगा, इवन मंडे को भी अगर दिया तो भी हमको उसको मॉनिटर करना होता है दोस्तों। जैसे स्नाइपर अटैक होता है, इसी इसी वे पे मैंने इसका नाम रखा है दोस्तों। काफ़ी टाइम से हमको वेट करके वेट करना होता है। जैसे आपने बजाज फिनसर्व में देखा होगा कि भाई हमने कितने दिन तक वेट किया था, चौदह पंद्रह दिन वेट किया, तब जाकर एक्टिवेट हुआ और सीधा। और फिर एक्टिवेट होगा तो आप लोगों को टेलीग्राम पे अलर्ट आ जाएगा कि हाँ भाई एक्टिवेट हुआ, जिससे यहाँ पे देख सकते हैं अलर्ट लगा के रखा है मैंने ऑलरेडी। तो आपको टेलीग्राम फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसके लिंक डिस्क्रिप्शन पे, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। जब भी ये कॉल एक्टिवेट होगा, कल परसों मंडे ट्यूसडे, जब भी एक्टिवेट होगा तो आप लोगों को टेलीग्राम पे उसका अलर्ट आ जाएगा। तो यही था फ्रेंड्स, ऑन रिक्वेस्ट मैंने जनरली मेरे को टाइम नहीं मिलता है वीक डेज पे, तो ऑन रिक्वेस्ट था कि भाई सर अभी स्टॉक खत्म हो गया, इस वीक का वीडियो बना दो। एक और चीज़ फ्रेंड्स मैं बोलता हूँ, थर्सडे जो होता है हाई वॉलेटिलिटी होता है, जनरली मैं उसको डिटॉक्स डे बोलता हूँ थर्सडे को अपने खुद की लैंग्वेज में। जैसे मैंने इसका नाइन स्नाइपर टेक दिया, ऐसी थर्सडे को मैं डिटॉक्स ट्रेडिंग, क्योंकि थर्सडे फ्रेंड एक्सपायरी का डे होता है और बहुत हाई वॉलेटाइल होता है दोस्तों इन जनरल। तो एनीवेज थोड़ा कल अगर इसमें ट्रेडिंग भी लो तो थोड़ा संभल के लेना। थर्सडे तो जनरली मैं तो ट्रेडिंग भी नहीं करता हूँ और व्हाट्सअप पे भी मैं एक्टिवेट नहीं होता हूँ, ग्रुप पे भी एक्टिवेट एक्टिव नहीं रहता हूँ, क्योंकि थर्सडे बिल्कुल एकदम क्लोज रखता हूँ। लेकिन अब मैंने स्टॉक दिए तो कल मैं इसको मॉनिटर करना है मेरे को। तो इतना ही था दोस्तों, आप लोगों को वीकेंड पे वीडियोस बनाता हूँ, तो आप लोगों को चाहिए तो आप लोग मेरे चैनल सब्सक्राइब करके रखिए, नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। थैंक्स दोस्तों, thanks for watching, bye bye.